हलो फ्रेंड मैं बिर्जेस कुमार आपिसियल यूटूब चैनल यूजी सीनेट क्रेकर में यह वीडियो बहुती मातपून है और नोकरी से रिलेटेड है मैं डेली सरकारी नोकरी प्रैबेट नोकरी से रिलेटेड वीडियो बना कर यूजी सीनेट क्रेकर यूटूब चैनल पर अपलोड करता हूँ तो यह वीडियो आपके लिए बहुती मात्पून होने वाला है इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं इस वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें बेल नोटिफिक्सन को प्रेस कर दें वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज्यादा से ज्यादा सेर करें जिससे की बेरोजगार को रोजगार मिल सके इस विडियो में साइंटिस्ट पदो के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें 25 से ज्यादा पदो पर आवैदान आमंत्रित क्या गया है यह वैकेंसी CSIR National Fiscal Laboratory में आया है application form receipt करने की अंतिमतिती 30 माई 2022 है 30 माई 2022 से पहले application form इसमें जो address दिया है उस address पे पहुंचना चाहिए scientist का पद है 25 पदो के लिए आवैदान आमंत्रित है pay level L11 है 6700 basic pay है इसमें टोटल pay दिया है age limit 22 साल है इसमें विभीन पदो के लिए आवैदान आमंत्रित क्या गया है यहां पे आते हैं तो यहां पे वेकेंसी डिटेल दिया हुआ है इसमें post code है pay label है नंबर आ पोजिशन है qualification, desirable और rule description यानि rule description दिया हुआ है इसमें PC1 में जो पद है वो दो पद के लिए आवैदान आमंत्रित हैं इसमें ME या M-tech वाले eligible हैं या PhD वाले हैं scientist के लिए 3 पद हैं जो ME, M-tech के लिए हैं इस तो से विभीन पद है scientist के लिए यहां पे एक पद हैं इसमें ME, M-tech वाले यदि आप ME या M-tech qualify हैं इसके लिए आप eligible हैं इस सभी पद के लिए आप apply कर सकते हैं या आप PhD submission कर चुके हैं तो भी आप apply कर सकते हैं इसमें विभीन पद हैं जैसा कि स्कीन पे दिखाई दे रहा है और सभी पद scientist के लिए हैं ऐसे इसकीन पे आपको दिखाई दे रहा है यहां पे general terms and condition दिया है application form fill करने से पहले अप्लिकेशन सुल्क की बात करें तो अप्लिकेशन सुल्क बहुत कम है सो रुपी अप्लिकेशन सुल्क हैं जो डीडी बना कर पे करना है हाउ टू अपलाई के लिए आपको वेबसाइट पर बिजिट करना है